Hello friends, welcome to my YouTube channel Techno Art Made Easy. Friends, आज मैं आपके लिए R P S C का स्कूल लेक्चरर का एक और क्वेश्चन पेपर लेके आई हूँ। आज हम साथ साथ फिर से इसे सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन पेपर हमारा है दो हज़ार पंद्रह का और जो ये एग्जाम हुआ था दो हज़ार सोलह में। ठीक है, एक और क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व कर चुके हैं अठारह वाला। आज हम ये नेक्स्ट पेपर सॉल्व करेंगे। आप सब साथ साथ मेरे सॉल्व करिए क्योंकि बहुत सारे बच्चे अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी को क्वेश्चन से बहुत हेल्प मिलती है। अलग अलग क्वेश्चन सॉल्व करके उनकी प्रैक्टिस होती है। तो आप सब मेरे साथ स्टार्ट करें। फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन हम देखते हैं। फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है हमारा, नाट्य शास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? आप लोग अपने अपने क्वेश्चंस लगा लीजिए, बहुत इजी क्वेश्चन है। मैंने जो पहले पेपर सॉल्व कराया उसमें भी कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। नाट्य शास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? तो नाट्य शास्त्र लिखा गया है हमारा भरत मुनि के द्वारा। ठीक है, थर्ड वाला इसका राइट हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे भारतीय सौंदर्य शास्त्र में वेदांत के आधार पर अभिव्यक्तिवाद सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? यानी अभिव्यक्तिवाद की बात हो रही है, अभिव्यक्तिवाद की बात में किसका नाम आता है? आप लोग अपना आंसर लगा लीजिए। और राइट आंसर है यहाँ पे अभिनव गुप्त। ठीक है, तो अभिनव गुप्त के द्वारा अभिव्यक्तिवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट हम थर्ड नंबर पे चलते हैं। द्विमितीय तल पर त्रिमितीय प्रभाव देने के लिए क्या जरूरी है? बेसिक क्वेश्चंस है, आप लोगों को ये सारे क्वेश्चंस पता होंगे, बहुत इजी पेपर है। तो राइट आंसर है यहाँ पे, आप लोग अपना आंसर लगा लीजिए, परिप्रेक्ष्य और छाया प्रकाश। ठीक है, पर्सपेक्टिव के द्वारा हम क्या करते हैं, टू डी में थ्री डी का इफेक्ट दिखाते हैं। नेक्स्ट क्या है, मोहनजोदाड़ो से प्राप्त दाढ़ी वाला आदमी और तांबे की नर्तकी कहाँ संग्रहित है? ठीक है, अगर हिंदी में नाम आया है और हिंदी में नहीं पता है, बहुत लोगों ने इंग्लिश का जो पढ़ते हैं वो इंग्लिश में एक बार चेक कर सकते हैं, the beard man और डांसर। ठीक है, तो कई बार ये हिंदी में भी डांसर ही लिख देता है, तांबे की नर्तकी हो सकता है नहीं लिखा है, बट कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तांबे की नर्तकी या डांसर या दाढ़ी वाला आदमी, ये सारे नाम आप दोनों में ही देख सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। आप लोग अपना राइट आंसर लगा लीजिए यहाँ पे। राइट आंसर यहाँ पे क्या हो गया, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा आप इसको नोट डाउन कर सकते हो, ये बहुत बार पूछा गया है, स्पेशली डांसर वाली तो बहुत ही बार पूछी गई है। इससे मुझे आपको एक इंफॉर्मेशन और देनी है कि मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा से रिलेटेड मैंने डिटेल वीडियो अब आप लोगों के लिए लेके आने वाली हूँ। बहुत ही जल्दी आप लोगों को बहुत डिटेल में और एक एक स्कल्पचर के बारे में भी मैं आपको उसमें डिटेल में बताऊंगी कौन सा स्कल्पचर कहाँ पे संग्रहित है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार आया हुआ है। तो आप लोग ऐसे ही मेरे चैनल से जुड़े रहिए। अब नेक्स्ट मैं आपको क्वेश्चन दिखाती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन आदिवासी भीलों के जीवन से प्रभावित थे? देखिए राजस्थान का मैंने बोला ना, तो राजस्थान का है तो आपको राजस्थान से रिलेटेड बहुत ज्यादा पढ़ना है। आप इसमें अपना राइट आंसर लगा लीजिए। राइट आंसर है यहाँ पे गोवर्धन लाल जोशी। कोई भी कंफ्यूजन है, कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हो। नेक्स्ट है हमारा, राजस्थानी कलाकार जिसने परंपरावादी कला इलाही बख्श उस्ता से और यथार्थवादी कला मूलर से सीखी। ठीक है, आप लोग अपना आंसर लगा लीजिए। राइट आंसर है यहाँ पे द्वारका प्रसाद शर्मा। आप चाहें तो इससे अपने नोट्स भी बना सकते हैं। नेक्स्ट है, सन उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ छत्तीस तक वे sir J J school of art के निदेशक थे। मीन्स पूछा गया है, फोर ऑप्शन दिए, इनमें से कौन J J school of arts के निदेशक थे? राइट आंसर लगा लीजिए यहाँ पे कैप्टन ग्लैडस्टोन सोलोमन। ठीक है, राइट आंसर है यहाँ पे फर्स्ट वाला। नेक्स्ट है, कोलकाता ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो आर्ट ग्रुप है, इनके बारे में भी हमें डिटेल में पढ़ना है। कोलकाता ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन फोर्टी थ्री में। नेक्स्ट है, जब आकार परिवर्तित और सरलीकृत होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? आप लोग अपना आंसर लगा लीजिए। जब आकार परिवर्तित और सरलीकृत होते हैं, सिंप्लीफाइड कर देते हैं जब हम किसी फॉर्म को, तो उसे क्या कहते हैं? राइट आंसर है यहाँ पर रेंडरिंग। ठीक है, रेंडरिंग से देखिए क्वेश्चन आया हुआ है कि हम किसी भी फॉर्म को अलग शेप्स में और उसको चेंज करके उसका पर्सपेक्टिव यूज करके उसको और ही सरल तरीके से जब हम उसको ड्रॉ करते हैं तो वो कहलाता है हमारा रेंडरिंग, और हिंदी में बोलते हैं उसे अनुर अंकन। ठीक है, किसी भी चीज का दोबारा अंकन करना सरल रूप में तो उसको क्या हो गया? अनुरंकन। नेक्स्ट है, सन उन्नीस सौ उनतालीस में आर्ट एंड क्राफ्ट अध्यापक के रूप में मेयो स्कूल मेयो कॉलेज में प्रवेश लिया था। आर्ट एंड क्राफ्ट के टीचर थे, मेयो कॉलेज में प्रवेश लिया था। आप लोग अपना राइट आंसर लगा लीजिए इसमें। राइट आंसर है यहाँ पे भवानी चरण गुई। ठीक है, नेक्स्ट है, राजस्थानी कलाकार अपने जल रंग दृश्यों के लिए प्रसिद्ध हैं। राजस्थानी कलाकार कौन से हैं जो अपने जल रंग दृश्यों के लिए प्रसिद्ध हैं? फर्स्ट नंबर का आंसर लगा लीजिए, राम जायसवाल। क्योंकि अब जो ये क्वेश्चंस हैं, ये सारे क्वेश्चन इसलिए भी इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि अब सभी लोग सुन रहे हैं कि अब शायद बहुत ही जल्दी अब यू पी की भी वैकेंसी आने वाली है टीजीटी पीजीटी, तो जो स्पेशली टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए ये सारे पेपर बहुत ही ज्यादा यूजफुल रहेंगे, क्योंकि पेपर में अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस हैं जिससे आपको नोट्स बनाने में या चीजों को समझने में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कई बार रिपीटेड मिल जाते हैं, बट हमें लगता है पेपर देखिए तो बहुत इजी, बट जब कई बार हम करते हैं तो हमें थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। तो जितने ज्यादा से ज्यादा आप पेपर सॉल्व करोगे आपको उतनी ज्यादा हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, चित्रकला को समस्त कलाओं में सर्वोच्च स्थान दिया गया है विष्णु धर्मोत्तर पुराण में। ठीक है, राइट आंसर आप लोग लगा लीजिए, इसका क्या होगा राइट आंसर, जल्दी लगाइए आप लोग अपना अपना आंसर। राइट आंसर है यहाँ पर चित्र सूत्र। ठीक है, नेक्स्ट है, संयोजन के सिद्धांत में कौन सा एक तत्व नहीं होता है? संयोजन के सिद्धांत में कौन सा एक तत्व नहीं होता है? एकता, यूनिटी, बैलेंस, हार्मनी, तीनों चीजें होती हैं। जो कौन सा नहीं होता है वो है हमारा लास्ट वाला स्पेस। ये किसमें आ जाता है? ये हमारा संयोजन के सिद्धांत में नहीं आता है। नेक्स्ट है, स्वर्णिम विभाजन सिद्धांत को स्थापित किया था। स्वर्णिम विभाजन सिद्धांत को किसने स्थापित किया था? ये किया था यूक्लिड, यूनान के थे यूक्लिड, इन्होंने स्वर्णिम विभाजन सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट है, अजंता की किस गुफा में सबसे ज्यादा चित्र है? तो अजंता की सबसे ज्यादा सत्रह नंबर यानी सेवनटीन्थ नंबर की गुफा में सबसे ज्यादा चित्र हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किसके द्वारा जैन शैली को अपभ्रंश शैली का नाम दिया गया था? तो राय कृष्णदास ने जैन शैली को किसका नाम दिया था? अपभ्रंश शैली का नाम दिया था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको आरपीएससी ने डिलीट कर दिया था। कल्प सूत्र और कालकाचार्य कथा किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया था, तो हम इस पे इससे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बूंदी कोटा और झालावाड़ शैलियां किसके अंतर्गत आती है? राजस्थान से संबंधित मिनिएचर पेंटिंग बहुत अच्छे से पढ़नी है, तो आप लोग इसमें आंसर लगा लीजिए। राइट आंसर है इसमें हाड़ौती शैली से। ठीक है, बूंदी कोटा और झालावाड़ शैलियां किसके अंतर्गत आती हैं? हाड़ौती शैली से। नेक्स्ट है, घुमान, नैनसुख, खुशाला, मानकू, फत्तू, परखू और दोखू या दोसू किस शैली के चित्रकार थे? ठीक है, तो राइट आंसर है यहाँ पे, आप लोग अपना आंसर लगा लीजिए। राइट आंसर है यहाँ पर कांगड़ा शैली। नेक्स्ट है, गुलेर चित्र शैली का संरक्षक व प्रवर्तक कौन सा राजा था? तो गुलेर चित्र शैली का नाम आते ही किस राजा का नाम आता है? राजा हरिचंद। ठीक है, फर्स्ट नंबर का आंसर इसका सही है।
नेक्स्ट है, सन अठारह सौ चौरानवे में मुंबई में किसने लिथोग्राफिक प्रेस खोली और चित्रों की प्रतिकृतियां छपवाई? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इजी क्वेश्चन, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, किसी का भी रॉन्ग भी नहीं होना चाहिए। राजा रवि वर्मा, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है, इसलिए इसको आप याद कर लो। नेक्स्ट है, Rajasthan school of arts and craft में शिक्षक के रूप में प्रवेश किया और बाद में यही प्राचार्य बने। आप लोग अपना आंसर लगाइए, राइट आंसर है इसमें शैलेंद्र नाथ डे। नेक्स्ट है, किस कलाकार ने दिल्ली के वकील बंधुओं से वॉश तकनीक सीखी थी? ठीक है, अब्दुल रहमान चबुताई। ठीक है, अब्दुल रहमान चबुताई, इन्होंने दिल्ली के वकील बंधुओं से वॉश टेक्निक सीखी थी। नेक्स्ट है चौबीस नंबर का क्वेश्चन, कौन से वर्ष में Indian Society of Oriental Art की स्थापना हुई थी? तो Indian Society of Oriental Art की स्थापना हुई थी नाइनटीन सेवन उन्नीस सौ सात में। नेक्स्ट है, किसने सर्वप्रथम प्राचार्य के रूप में विश्व भारती कला भवन में प्रवेश किया था? इसमें भी कुछ डाउट था, कुछ विवाद था, इस वजह से इस क्वेश्चन को भी रॉन्ग कर दिया गया। नेक्स्ट हम आते हैं, क्योंकि मैं कुछ बताऊंगी, कुछ लोगों ने किसी बुक्स में कुछ पढ़ा होगा तो वो कंफ्यूजन क्रिएट होगा, जो क्वेश्चन डिलीट हुआ है तो उस पर हम डिस्कस यहाँ नहीं करेंगे। नेक्स्ट है, कला शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वेद में हुआ था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पहले आ चुका है, आपको पता होगा। कला शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ऋग्वेद में हुआ था। नेक्स्ट है, भारतीय साहित्य में सौंदर्य को सामान्यतः किसके साथ संबंधित किया जाता है? सौंदर्य को हम किसके साथ संबंधित करते हैं? सौंदर्य का नाम आता है तो हम रस के साथ उसे संबंधित करते हैं। नेक्स्ट है, समाज की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति किस कला के द्वारा होती है? जिन्होंने मेरा पिछला वीडियो देखा है उनको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, क्योंकि ऑलरेडी वहां पे ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी रिपीटेड है दूसरे तरीके से। तो राइट आंसर है यहाँ पे जो भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है वो कौन सी कलाएं होती है? वो उपयोगी कलाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट है, सात रंगों को एक वृत्त में घुमाने को क्या कहा जाता है? सात रंगों के एक वृत्त को घुमाने में कहा जाता है कलर व्हील, यानी रंग चक्र हिंदी में बोलते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से त्रिआयामी कला कौन सी है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सबको पता होगा, ज्यादा बताना नहीं मुझे। राइट आंसर आपको पता है, लगा लो, मूर्ति कला। नेक्स्ट क्या है, वसली क्या है? वसली क्या है मिनिएचर पेंटिंग से संबंधित, ये भी आपको पता होगा। वसली क्या होता है? कागज पर चित्रण हेतु उपयुक्त धरातल। ठीक है, नेक्स्ट है थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन, भारत में वॉश तकनीकी का प्रारंभ किसने किया था? भारत में वॉश तकनीकी का प्रारंभ किसने किया था? अवनींद्र नाथ टैगोर। ठीक है, बंगाल शैली से इसकी स्टार्टिंग हुई थी। नेक्स्ट है, कलाओं में चित्रकला को सर्वोच्च स्थान किस पुराण में दिया गया है? विष्णु धर्मोत्तर पुराण में। ठीक है, विष्णु धर्मोत्तर पुराण में दिया गया है चित्रकला को। सिंघनपुर किसके लिए प्रसिद्ध है? सिंघनपुर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी बताने की जरूरत नहीं। Singhanpur pre historic rock painting. Next आते हैं, चैत्य गुफाओं का प्रयोग किया क्या क्यों किया जाता था? चैत्य और विहार दो गुफाएं होती थी, तो चैत्य का यूज हम किसके लिए करते थे? वर्शिपिंग के लिए, यानी पूजा पाठ के लिए, और विहार गुफाएं उनके निवास स्थान होते थे। नेक्स्ट है, अजंता की कौन सी गुफाओं का समूह हीनयान संप्रदाय से संबंधित है? तो अजंता का आठ से लेके तेरह तक, एट से लेके थर्टीन तक का जो समूह है वो हीनयान संप्रदाय से संबंधित है। हीनयान मतलब जिसमें उनके चित्र वो उनको मानवीय रूप में नहीं दिखाया जाता है, वो हीनयान संप्रदाय से संबंधित है महात्मा बुद्ध को। और जिसमें उनकी मूर्तियां और स्कल्पचर जो पेंटिंग्स बना के उनको मतलब मानवीय रूप में दर्शाया जाता है, चित्रित किया जाता है, तो वो यहाँ वो हो जाता है महायान। हीनयान में क्या होता है याद रखना, हीनयान में उनको चित्रों के और उनके जो भी मतलब उनको मानवीय रूप में ना दर्शा के उनसे संबंधित जो सिंबल्स होते थे उसको ही दर्शाते थे, यानी वो हीनयान संप्रदाय से संबंधित था। तो कौन अजंता में कौन सी गुफा हो गई? आठ से लेके तेरह नंबर तक की गुफा है। ठीक है, नेक्स्ट है थर्टी सेवन, जैन धर्म के कौन से संप्रदाय से अपभ्रंश कला शैली का विकास हुआ था? तो जैन धर्म के श्वेतांबर संप्रदाय से अपभ्रंश कला शैली का विकास हुआ। नेक्स्ट है थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन, रज्मनामा किस भारतीय ग्रंथ पर आधारित है? रज्मनामा आप लोग लगा लो, बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार इसको पहले भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। महाभारत, महाभारत का अनुवाद था महाभारत रज्मनामा। ठीक है, नेक्स्ट है, मंसूर किसके दरबार का सुपरिचित चित्रकार था? मंसूर का नाम आता है, आपको पता है पक्षी चित्रकार था, किसके दरबार का? तो ये हो गया हमारा जहांगीर। नेक्स्ट है, बीजापुर गोलकुंडा शैली किस शैली के भाग के रूप में जानी जाती है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये राइट आंसर लगा लो आप, इसमें राइट आंसर हो गया हमारा डक्कन स्कूल। नेक्स्ट है, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? किशनगढ़ शैली का नाम आता है तो प्रसिद्ध चित्रकार का नाम आ गया निहाल चंद। नेक्स्ट है, पहाड़ी कला शैली के प्राचीनतम कला केंद्र को किस नाम से जाना जाता है? पहाड़ी शैली का जो प्राचीनतम नाम था वो था बसोली शैली। नेक्स्ट है फोर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन, मौला राम पहाड़ी शैली की किस उपशैली से संबंधित है? मौला राम पहाड़ी शैली की गढ़वाल शैली से संबंधित है। नेक्स्ट है, पहाड़ी शैली के चित्रों की विषय वस्तु किस पर आधारित रही है? तो पहाड़ी शैली जो थी उसके चित्रों की विषय वस्तु वैष्णव धर्म से संबंधित रही है। मैंने यहाँ पे कहीं पे भी निशान नहीं लगाया है किसी आंसर पे, आप चाहे तो बाद में मेरे मेरी वीडियो को म्यूट पे करके आप अपने क्वेश्चंस को फिर से प्रैक्टिस कर सकते हो अपने आंसर लगा के। नेक्स्ट है, बसोली शैली की प्रथम ज्ञात चित्रित पुस्तक कौन सी है? तो बसोली शैली की प्रथम जो ज्ञात चित्रित पुस्तक है वो है हमारी रस मंजरी। छियालीस नंबर का क्वेश्चन है हमारा, बंगाल शैली के कलाकारों का सही समूह कौन सा है? इसमें आप लोग चेक करो, आपको पता है, हम ऐसे ही देख के क्लियर कर लेंगे कि कौन कौन से नाम नहीं आएंगे। राजा रवि वर्मा वाला तो दो तो बिल्कुल ही क्रॉस हो गया, ठीक है, तो सेवक राम क्रॉस हो गया, कंपनी शैली, तो कौन सा हो गया हमारा सेकंड नंबर। छियालीस का कौन सा हो गया हमारा सेकंड वाला, अवनींद्रनाथ, नंदलाल बोस और असित कुमार हल्दर। नेक्स्ट है, बंगाल शैली के विकास में किस चित्रकार का योगदान नहीं रहा? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, लास्ट में भी पूछा गया है। तो बंगाल शैली में किसका योगदान नहीं रहा? हमारा राजा रवि वर्मा का। नेक्स्ट है, खान बहादुर की पदवी किस चित्रकार को मिली थी? खान बहादुर की पदवी मिली थी हमें हमारे ए आर चगुताई को। नेक्स्ट है, अब्दुल रहमान चगुताई नाम है इनका पूरा। मैंने दोबारा आप लोग को ये बात बताई है कि जिनका नाम शॉर्ट में है उनका नाम भी आपको फुल फॉर्म पढ़ना है। मूर्तियों की सतह पर एक विशेष प्रकार की ओप चढ़ाना किस युग की विशेषता है? ये है हमारी मौर्य काल की। मौर्य काल की जो पॉलिश होती है वो आज भी वैसी की वैसी ही दिखती है। नेक्स्ट है, राजस्थान में चांद बावड़ी के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो राजस्थान के लिए चांद बावड़ी के लिए आभानेरी जो स्थान है वो प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, एक हजार चार सौ चवालीस स्तंभों वाला प्रसिद्ध ऐतिहासिक मंदिर कौन सा है? तो वो है हमारा राजस्थान का पेपर है, तो इसमें मैंने बताया कि वहां का जो भी आर्किटेक्चर है और टेम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज्यादा आएंगे, तो राइट आंसर यहाँ पे लगा लो रनकपुर। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के भवन निर्माण में कौन सी सामग्री प्रयुक्त की गई थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता का नाम आया और ईंटों का नाम आया तो सबसे पहले क्या आ गया हमारा ब्रिक्स, यानी पकी हुई ईंटों का यूज होता था।
नेक्स्ट है, लाट व परगहा किसके अंग होते थे? लाट व परगहा किसके अंग होते थे? तो मौर्यकालीन जो स्तंभ बनाए जाते थे, पिलर्स बनाए जाते थे, उसके अंग होते थे लाट और परगहा। नेक्स्ट है, गांधार कला किस कला से प्रभावित है? गांधार कला किस कला से प्रभावित है? आप लोग अपना राइट आंसर लगा लो। राइट आंसर है यहाँ पे हमारा यूनानी कला, ग्रीक आर्ट। नेक्स्ट है, उदयपुर के समीप नागदा में कौन से प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? नागदा में कौन सा प्रसिद्ध मंदिर? सहस्त्र बाहु मंदिर। नेक्स्ट है, अमरावती स्तूप आंध्र प्रदेश में किस नदी के किनारे स्थित है? कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान के उस मूर्तिकार का नाम बताइए जिसे सन दो हज़ार दस में पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया था। राइट आंसर लगा लो आप लोग। राइट आंसर है यहाँ पे अर्जुन प्रजापति। नेक्स्ट है, मथुरा के मूर्ति शिल्प मुख्यतः किस पत्थर में निर्मित किए गए हैं? मथुरा के जो मूर्ति शिल्प है वो लाल बलुआ पत्थर पे, रेड सैंडस्टोन, ठीक है। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक के काल में निर्मित जिस स्तंभ के परगहे को भारत का राष्ट्रीय चिन्ह घोषित किया गया वह कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है? आप लोगों ने अगर बहुत लोग गए होंगे तो उनको पता होगा, वाराणसी के समीप ही है एक जगह, उसका नाम है सारनाथ। सारनाथ से ही ये राष्ट्रीय चिन्ह वहां पे संग्रहित है। नेक्स्ट है, ट्रिम्फ ऑफ लेबर, ठीक है, मजदूरों का विजयोल्लास, ट्रिम्फ ऑफ लेबर इंग्लिश में बोलते हैं, तो इसको किसने इस मूर्ति को बनाया था? यानी D P Roy Chowdhury, Devi Prasad Roy Chowdhury. Next है, आमेर जयपुर का कौन सा मंदिर तोरण द्वार और गरुड़ छतरी के लिए प्रसिद्ध है? राइट आंसर है यहाँ पर जगत शिरोमणि मंदिर। नेक्स्ट है, सारनाथ के स्तंभ की चौकी पर कौन से चार जानवरों की आकृतियां उत्कीर्ण हैं? ठीक है, सारनाथ का में जो स्तंभ की चौकी है उसके चारों ओर जानवरों की आकृतियां उत्कीर्ण है, तो इसलिए पूछा गया इसमें से कौन से जानवरों की उत्कीर्ण है, तो राइट आंसर है यहाँ पर, राइट आंसर आप लोग लगा लो। मैंने ये सारे इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड है, मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी। देखिए गाय देख के तो पहले ही हमारा रॉन्ग हो गया, ये दो दो वाले ऑप्शन, सेकंड वाला और थर्ड वाला, लास्ट में क्या है महिष दे दिया तो वो भी रॉन्ग हो गया। राइट आंसर है हमारा फर्स्ट वाला, बैल, घोड़ा, शेर और हाथी। नेक्स्ट है, उस चित्रकार का नाम बताइए जिसका निधन दुबई में हुआ था। दुबई में किस चित्रकार का निधन हुआ था? राइट आंसर है इसमें हमारा एम एफ हुसैन का, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से मूर्तिकार को चुनिए। के जी सुब्रमण्यम, ये भी पेंटिंग्स करते, जयराम पटेल, वीरेन डे। तो राइट आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड वाला हमारा शंखु चौधरी, जो एक मूर्तिकार। नेक्स्ट है, किस भारतीय चित्रकार ने ययाति श्रृंखला चित्रित की थी? बहुत इंपॉर्टेंट श्रृंखला है ययाति, किसकी थी? ये है हमारे ए रामचंद्रन। ठीक है, नेक्स्ट है सिक्सटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित चित्रकारों को पहचाई पहचानिए, इनमें से कौन एक महिला चित्रकार है? विवान सुंदरम नहीं है, गोगी सरोज पाल, के लक्ष्मा गौड़िया, ज्योति भट्ट। बहुत लोग ज्योति भट्ट में कंफ्यूज हो जाते हैं, बट इसमें राइट आंसर है हमारा गोगी सरोज पाल। ज्योति भट्ट नहीं है क्योंकि एक ग्राफिक डिजाइनर और क्या है, फोटोग्राफर। राइट आंसर है यहाँ पे महिला चित्रकार है गोगी सरोज पाल। नेक्स्ट है, लंदन ओलंपिक्स के लिए बनाए गए शिल्प आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट की परिकल्पना किसने की थी? ठीक है, उस कलाकार का नाम बताइए। राइट आंसर है यहाँ पे हमारा अनीस कपूर। और ये कई बार दूसरी तरीके से भी पूछा गया है, अगर इसमें से ये वाला जो इनका शिल्प है आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट, ये इसका नाम आया है और इसमें से पूछा गया है कि मैचिंग में भी पूछा गया है कि ये किसने बनाया था। तो राइट आंसर है यहाँ पे अनीश कपूर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कलाकार को कलाविद का सम्मान मिला है? तो राइट आंसर है यहाँ पे हमारा P N Choyal, Parmanand Choyal. Next है, प्रथम भारतीय चित्रकार जिन्होंने तैल चित्रण में महारत हासिल की थी उनका नाम बताइए। ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है, राइट आंसर आप लोग लगा चुके होंगे I hope, Raja Ravi Varma. Next है, कौन से चित्रकार को भारतीय घनवादी चित्रकार कहा जाता है? तो घाट जो क्यूबिस्ट पेंटर थे वो कहलाते थे हमारे गगेंद्र नाथ टैगोर। ठीक है, ये कार्टूनिस्ट भी कहलाते थे, ये भी इंटरेस्टिंग है, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, शोक, क्रोध, भय और जुगुप्सा किस रूप में जाने जाते हैं? तो ये सारे क्या होते हैं? ये होते हैं हमारे स्थायी भाव, जो रस होते हैं, रस के जो स्थायी भाव कहलाते हैं वो शोक, क्रोध, भय और जुगुप्सा। ठीक है, नेक्स्ट है, उस भारतीय दार्शनिक का नाम बताइए जिसने नवे रस का परिचय दिया था। ठीक है, तो आठ रस बताए थे भरत मुनि ने, नवा रस जो शांत रस था उसका परिचय किसने दिया था? अभिनव गुप्त। नेक्स्ट है, कामसूत्र के प्रसिद्ध टीकाकार का नाम बताओ। तो कामसूत्र की जो टीका करी थी वो किसने थी? यशोधर पंडित।
नेक्स्ट है सेवेंटी फोर, संयोजन के सिद्धांत हैं, प्रिंसिपल ऑफ कंपोजिशन। संयोजन के सिद्धांत क्या क्या है? रेखा, रूप, वर्ण, संतुलन, अंतराल, प्रवाह। रेखा जहां आ गया, रूप आ गया, तो ये तो नहीं है क्योंकि फंडामेंटल ऑफ आर्ट के हैं। सहयोग, सामंजस्य, संतुलन, प्रभाविता, प्रवाह और प्रमाण। तो राइट आंसर यहाँ हो गया सेकंड वाला, क्योंकि रेखा ऑलरेडी फर्स्ट में और थर्ड में है, ठीक है। तो राइट आंसर लगा लो आप यहाँ पे सेकंड वाला, सहयोग, सामंजस्य, संतुलन, प्रभाविता, प्रवाह और प्रमाण, सेवेंटी फोर वाला। सेवेंटी फाइव नंबर का क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा समीपवर्ती वर्ण नहीं है? ठीक है, पीला, पीला नारंगी, नारंगी। तो जो मैंने बोला था एक ही स्कीम के कलर्स होते हैं, जैसे पीला पीला नारंगी नारंगी, तो ये सारे एक ही कलर स्कीम है, पास पास के कलर है, समीपवर्ती वर्ण बोलते हैं। बट जो ब्लू है ये समीपवर्ती वर्ण नहीं है, एनालॉग कलर नहीं है। नेक्स्ट है, भीमबेटका गुफाओं की खोज निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, भीमबेटका के लिए पूछा गया है, आप लोग अपना राइट आंसर लगा लो यहाँ पे। राइट आंसर है यहाँ पे प्रोफेसर वाकड़कर। नेक्स्ट है हमारा, प्रागैतिहासिक चित्रकार रंगों में मिलाता था। तो प्रागैतिहासिक जो चित्रकार था रंगों में क्या मिलाएगा? वो पशुओं की चर्बी मिलाता था। नेक्स्ट है, मरणासन राजकुमारी का चित्र चित्रित है। मरणासन राजकुमारी का चित्र अजंता की किस गुफा में है? अजंता की गुफा नंबर सोलह में। नेक्स्ट है, बाघ की गुफा चित्रों का सर्वप्रथम परिचय अठारह सौ अठारह में निम्नलिखित में से किस विद्वान के द्वारा पत्रिका के माध्यम से दिया गया था? बाघ की गुफाओं के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो बाघ की गुफाओं के बारे में सबसे पहले दिया था लेफ्टिनेंट डेजर फील्ड। नेक्स्ट है, अवलोकितेश्वर बोधिसत्व का चित्र अजंता की किस गुफा में चित्रित है? ठीक है, चित्र पूछा है किस गुफा में चित्रित है, तो गुफा नंबर एक में। नेक्स्ट है, सैकड़ों रंगीन अपभ्रंश शैली के चित्रों का प्रकाशन करने वाले चित्र कल्पद्रुम जैसे महत्वपूर्ण ग्रंथ का सर्वप्रथम प्रकाशन किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चाहे तो उसे नोट डाउन भी कर सकते हो, श्री सारा भाई मणिक लाल। नेक्स्ट है, जैन शैली में क्रमशः महावीर, पार्श्वनाथ, नेमिनाथ व ऋषभनाथ तीर्थंकरों के लिए कौन से रंगों का प्रयोग हुआ है? तो पीला, नीला, काला और स्वर्णिम।
नेक्स्ट है, गायक दल का भित्ति चित्र बाघ में किस गुफा के अंतर्गत आता है? तो गुफा नंबर चार में। ठीक है, गायक दल का आता है गुफा नंबर चार में। नेक्स्ट है, चित्रकार विहजात किस सम्राट के सम्यक था? ठीक है, मुगल काल के किस चित्र उसके संरक्षण में था? तो विहजात था बाबर के काल में। नेक्स्ट है, अकबरनामा का प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? तो अकबरनामा का जो प्रसिद्ध चित्र था वो है राजकुमार सलीम के जन्म का आनंद उत्सव। नेक्स्ट है, मंसूर किस चित्रण में सिद्धस्थ कलाकार था? तो जहांगीर के काल का जो प्रसिद्ध चित्रकार मंसूर था वो हमारा बर्ड्स, एनिमल और ट्रीज यानी पशु पक्षी व वनस्पतियों के बनाने के लिए प्रसिद्ध था। नेक्स्ट है, बीजापुर के विशाल दुर्ग, संत मजला महल, गोल गुंबद आदि के विशाल भवनों में स्थापत्य का उत्तम समन्वय दिखाई देता है। तो कौन कौन सा मिक्स था? हिंदू और मुस्लिम। नेक्स्ट है, चौर पंचासिका का ग्रंथ श्रेष्ठ चित्र है। तो राइट आंसर है यहाँ पे चंपावती विल्हड़। ये सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, आप इनमें से जो क्वेश्चन नोट डाउन कर लो क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको कई बार बुक में भी नहीं मिलते हैं। चौर पंचासिका ग्रंथ का श्रेष्ठ चित्र है चंपावती विल्हड़। नेक्स्ट है, सावंत सिंह का उपनाम था। सावंत सिंह का उपनाम क्या था? नागरी दास। नेक्स्ट है, कोटा शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? तो कोटा शैली का प्रमुख चित्र था हाथियों की लड़ाई। नेक्स्ट है, कंपनी शैली की मुख्य अध्येता थी यानी chief breeder of company style was Missus Archer. Next है, अठारह सौ साठ में भारत के प्रथम पुरातत्व निदेशक कौन बने? ठीक है, अठारह सौ साठ में भारत के प्रथम पुरातत्व निदेशक कौन बने थे? तो वो बने थे हमारे कनिंघम। ठीक है, नेक्स्ट है, राजा रवि वर्मा के कला गुरु कौन थे? तो राजा रवि वर्मा के कला गुरु थे अलागिरी नायडू। नेक्स्ट है, विदेशी होने के बावजूद ने कला शिक्षक के रूप में भारतीय कला को अपनाने के लिए कहा। राइट आंसर है यहाँ पे ईवी हेवल। नेक्स्ट है, स्तूप, चैत्य, विहार किस युग की देन है? ठीक है, चैत्य या स्तूप और विहार ये सारे किस युग की देन माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं हमारे शुंग काल से। ठीक है, नेक्स्ट है, शुंगकालीन शिल्प धर्म से प्रभावित थे। तो शुंगकालीन शिल्प किस धर्म से संबंधित थे या प्रभावित थे? बौद्ध, जैन और ब्राह्मण।
नेक्स्ट है, सांची का स्तूप की खुदाई विशेषता की नक्काशी जानी जाती है। तो सांची के स्तूप में की खुदाई विशेषता मतलब जो कार्विंग हुई है किस उसके लिए जानी जाती है, वो हाथी दांत की नक्काशी के लिए जानी जाती है। नेक्स्ट है, भरहुत में भी सांची की भांति की मूर्ति का अभाव है। किस मूर्ति का अभाव है? यानी तीर्थंकर की मूर्ति का अभाव है। नेक्स्ट है, बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथाएं कहलाती हैं। तो जो पूर्व जन्म की कथाएं वो क्या कहलाती हैं? वो जातक कथाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट है, बौद्धों में मूर्ति पूजा का समर्थक संप्रदाय कहलाया है। बौद्धों में जो मूर्ति पूजा का समर्थक संप्रदाय था वो क्या कहलाता था? वो महायान, क्योंकि मैंने अभी बताया जहाँ पे मूर्तियां नहीं होती थी, चित्र नहीं होते थे, महात्मा बुद्ध को मानवीय रूप में नहीं दर्शाया जाता था, वो होता था हीनयान। और जहाँ पे उनकी मूर्तियों को बना के, उनके चित्रों को बना के उनको मानवीय रूप में दर्शाया जाता था, वो हो जाता था हमारा महायान संप्रदाय। नेक्स्ट है एक सौ एक, अमरावती कला की प्रमुख विशेषता है। तो अमरावती कला की प्रमुख विशेषता है उसकी प्रबल गतिशीलता। नेक्स्ट है, शिलालेखों के आधार पर कुषाणकालीन मथुरा कला का समय माना जाता है। तो ईसा पूर्व दूसरी सदी से छठी सदी तक हमें मथुरा कला का समय माना जाता है। नेक्स्ट है, सिंधु, काबुल और स्वात नदियों की घाटियों से घिरा प्रदेश ही का प्रदेश था। किसका प्रदेश था? इंपॉर्टेंट है, बहुत इजी है। किसका प्रदेश था? ये था हमारा गांधार का, सिंधु, काबुल और स्वात नदियों की घाटी से। नेक्स्ट है, गांधार की मूर्तियों के विषयों की पूर्व सूची तैयार करना बुद्ध के विस्तृत जीवन चरित्र लिखने के समान है। यह कथन किसका था? तो यह कथन था फुसे, ठीक है, दार्शनिक फुसे का। नेक्स्ट है, गांधार की कुषाण युगीन मूर्ति कला की ओर सर्वप्रथम ने ध्यान आकृष्ट किया था। तो गांधार की मूर्तियों के ओर सर्वप्रथम डॉक्टर लिटनर, ठीक है, सेकंड नंबर वाला आप लोग आंसर लगा लो, डॉक्टर लिटनर। नेक्स्ट है, गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के बीच मूर्ति शिल्प का कौन सा केंद्र स्थित है? ठीक है, मूर्ति शिल्पों का कौन सा केंद्र स्थित है? राइट आंसर लगा लो इसमें आप, अमरावती। नेक्स्ट है, सारनाथ की दो प्रसिद्ध मूर्तियां के नाम क्या है? सारनाथ की जो दो प्रसिद्ध मूर्तियां हैं उनका नाम क्या है? विशाल बोधिसत्व हुआ, धर्म चक्र परिवर्तन बुद्ध। नेक्स्ट है, धर्मराजिका स्तूप किस सम्राट द्वारा बनाया गया था? तो धर्मराजिका जो स्तूप है वो अशोक के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट है, बिहार में बनी बैठक को कहते हैं। बिहार में जो बनी बैठक है उसको क्या बोलते हैं? प्रत्युपस्थान शाला। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, आप नोट डाउन कर सकते हो। बिहार में बनी बैठक को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं प्रत्युपस्थानशाला। नेक्स्ट है, गुप्तकालीन मंदिरों के मुख्य अंग थे। गुप्तकालीन मंदिरों के मुख्य अंग थे जगती, गर्भगृह, प्रवेशद्वार, मंडप व शिखर। थर्ड वाला राइट आंसर लगा लो आप लोग। नेक्स्ट है, मंदिरों को सही काल क्रम में रखिए। तो मंदिरों में सबसे पहले परशुरामेश्वर मंदिर, जगन्नाथ, खजुराहो और लास्ट में आ गया हमारा कोणार्क का सूर्य मंदिर। नेक्स्ट है, विश्व प्रसिद्ध दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस पत्थर से बना है? ये तो अपने संगमरमर रूप के लिए प्रसिद्ध है क्योंकि ये मार्बल से बना हुआ है, तो फोर्थ वाला राइट आंसर लगा लो आप इसमें। नेक्स्ट है, चित्तौड़ के कालिका माता मंदिर का निर्माण किस राजा के द्वारा कराया गया था? तो ये कराया गया था, फर्स्ट नंबर का आंसर लगा लो, मान भंगा। नेक्स्ट है, दिलवाड़ा स्थित तेजपाल मंदिर की बड़ी अलंकृत छत को क्या कहा जाता है? रंग मंडप या कटोरक। ठीक है, कटोरक ऑफ रंग मंडप, रंग मंडप का कटोरक। नेक्स्ट है, दिलवाड़ा के अधिकांश देवालय की प्रतिमाओं में सुशोभित है आदिनाथ तथा ऋषभनाथ, जैन तीर्थंकर आदिनाथ तथा ऋषभनाथ। नेक्स्ट है, उषा रानी हूजा के मूर्ति शिल्पों पर किसका प्रभाव देखा जाता है? तो उषा रानी हूजा जो मूर्ति शिल्पकार है उनपे हेनरी मूर का प्रभाव देखा जाता है। नेक्स्ट है, आईफेक्स की स्थापना में किसका अमूल्य योगदान था? यानी आईफेक्स की जो दिल्ली में है इसमें किसका सबसे ज्यादा योगदान था? वो था उकील बंधुओं का। नेक्स्ट है, मैसूर व बनारस हिंदू विश्वविद्यालयों से डॉक्टर की मानद उपाधि किसको मिली थी? यानी मकबूल फिदा हुसैन, एम एफ हुसैन। नेक्स्ट है, भारतीय सौंदर्य शास्त्र में भारत के पश्चात कौन विशिष्टतम प्रवर्तक माने जाते हैं? वो माने जाते हैं हमारे अभिनव गुप्त। ठीक है, एक सौ बीस नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं हम। आधुनिक कला का जन्मदाता माना जाता है, तो आधुनिक कला के लिए हम मानते हैं पॉल सेजान। ठीक है, ये एक सौ बीस क्वेश्चंस थे जो हमारे अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड थे, और जो अब क्वेश्चंस हैं इसके आगे के वो हमारे टीचिंग एप्टीट्यूड और वो जो कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं। ठीक है, तो एक सौ बीस क्वेश्चन ये रहे हमारे आज के। आप लोग इससे अपनी प्रैक्टिस करिए। आप चाहे तो इससे मेरी वॉल्यूम कम करके उसको म्यूट करके, मैंने कहीं भी, भी निशान नहीं लगाया है, आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। मैं इसके अलावा भी और भी पेपर कोशिश करूंगी, जितने पेपर सॉल्व हो सकते हैं मैं आपको इससे सॉल्व कराऊंगी, तो जिससे कि आपको प्रैक्टिस होती रहेगी। I hope आपको वीडियो पसंद आया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।